हेलो दोस्तों, आज हम बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आज हम कुछ Disease इंपॉर्टेंट Disease के बारे में देखेंगे जो कि एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि mppolice में बहुत ज़्यादा आने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ की खोज किसने की थी? लेवेनहुक ने की थी। इसमें हम पहला देखते हैं मलेरिया। मलेरिया जो कि प्रोटोजोआ से होता है, इसकी खोज ए लेवेरॉन ने की थी, जो कि प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ से होता है। और यह फीमेल एनाफिलीज नामक मच्छर के काटने से होता है। और फीमेल एनाफिलीज की खोज किसने की थी कि ये इस मच्छर से होता है, इसकी खोज रोनाल्ड रॉस ने की थी। और मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावी प्रभावित होता है सबसे ज़्यादा? इसमें प्लीहा होता है, जिसको स्प्लीन भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा डाइसेट्री डाइसेट्री, जिसको हिंदी में पेचिस भी कहते हैं या फिर इसको अमीबी पेचिस भी कहते हैं। यह एंट अमीबी हिस्टोलिट हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ से होता है। नेक्स्ट है काला अजर, जिसको जो कि लिस्मैनिया नामक बैक्टीरिया से होता, सॉरी, लिस्मैनिया नामक प्रोटोजोआ से होता है। इसे हम बालू बालू मक्खी भी कहते हैं या सैंड फ्लाई। नेक्स्ट है पायरिया। पायरिया जो कि एंथमीवा जिंजेवेलिस नामक प्रोटोजोआ से होता है। नेक्स्ट है स्लीपिंग सिकनेस। स्लीपिंग सिकनेस जो कि ट्रिप्नोसोमा नामक प्रोटोजोआ से होता है, इसे सीसी फ्लाई भी कहते हैं। नेक्स्ट अभी हम देखते हैं वर्म। वर्म मतलब कृमि जनित नामक रोग। वर्म पाइलेरिया। पाइलेरिया जिसको हाथी पाँव भी कहते हैं, बाउचेरिया नामक यह बाउचेरिया बैंकिक बैंक्रॉफ्टी कृमि से होता है। टेनिएसिस। टेनिएसिस जो कि टीनिया सोलियम कृमि से होता है, इसे डीपी, इसमें हम क्या कहते हैं, इसमें हम डी डीपीटी का टीका भी लगाते हैं, आपने सुना होगा। स्केरिएसिस। स्केरिएसिस को कहते हैं गोल कृमि या फिर रिंग वॉर्म भी कहते हैं। जो स्केरिएसिस होता है वह स्केरेसिस लुम्बिक्राइटिस कृमि से होता है। इसे वर्म को क्या कहते हैं, कवक या फंगस भी कहते हैं, इसको भी हम याद रखेंगे। नेक्स्ट हम बैक्टीरिया के बारे में देखते हैं। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? एंटोनी वॉन लेवेनहॉक ने की थी। और अब आगे देखते हैं कि बैक्टीरिया कौन-कौन से बैक्टीरिया होते हैं। इसमें पहला है हैजा कॉलरा। हैजा कॉलरा जो कि विब्रियो कॉलरी कॉरिन से होता है, कॉलरी नामक, कॉलरी कॉरिन नामक बैक्टीरिया से होता है। हैजा या कॉलरा की खोज किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने की थी। नेक्स्ट है डिप्थीरिया। डिप्थीरिया जिसमें डीपीटी का टीका लगाते हैं। और डिप्थीरिया कौन से बैक्टीरिया से होता है? कोरोनी बैक्टीरियम डिप्थीरी। नेक्स्ट है टीबी। टीबी को जिसको क्षय भी कहते हैं या फिर तपेदिक भी कहते हैं। कई बार क्वेश्चन में आ जाता है तपेदिक किसे कहते हैं, तपेदिक किस बैक्टीरिया से होता है, तो ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबर ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया से होता है।
टीबी में हम क्या करते हैं? टीबी में हम बीसीजी का टीका लगाते हैं। बीसीजी का फुल फॉर्म है बेसिलस कैलामिटिन ग्लूरिन और इसमें हमारा जो फेफड़ा है वह प्रभावित होता है। यह भी क्वेश्चन बहुत बार आता है। नेक्स्ट है लेप्रोसी। लेप्रोसी जो है माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक बैक्टीरिया से होता है। लेप्रोसी डे कब मनाते हैं? तीस जनवरी वर्ल्ड, इसमें तीस जनवरी को हम वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाते हैं। ये भी याद रखिएगा, करंट अफेयर के प्रोस्पेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है टिटैनी। टिटैनी या फिर इसको हिंदी में टिटनस भी आपने सुना होगा। टिटनस में भी हम डीपीटी का टीका लगाते हैं। इसमें इस ये कौन से बैक्टीरिया से होता है? क्लोस्ट्रेडियम क्लोस्ट्रेडियम टिटैनी नामक बैक्टीरिया से होता है। और इसमें हम कौन सा इंजेक्शन लगाते हैं? एंटीटॉक्सिन इंजेक्शन हम इसमें लगाते हैं। नेक्स्ट है टाइफाइड। टाइफाइड में टाइफाइड किस बैक्टीरिया से होता है? साल्मोनेला टाइफोसा। इसमें हमारा जो आंत होता है इंटेस्टाइन, वो प्रभावित होता है और इसमें हम टैब का टीका लगाते हैं, टी ए बी। नेक्स्ट है प्लेग। प्लेग को प्लेग को ब्लैक डेथ भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी आ जाएगा कि कभी ब्लैक डेथ किसे कहते हैं या फिर प्लेग, तो वो किस किस बैक्टीरिया से होता है, तो यर्सेनिया पेस्टिस नामक नामक बैक्टीरिया से होता है। नेक्स्ट है काली खांसी। काली खांसी में भी डीपीटी का हम टीका लगाते हैं। यह बॉर्डिटेला पर्ट्यूसिस नामक बैक्टीरिया से होता है। नेक्स्ट है न्यूमोनिया। न्यूमोनिया डिप्लीकोकल न्यूमोनी नामक बैक्टीरिया से होता है। नेक्स्ट है सिप्लिस। सिप्लिस होता है ट्रिपनो ट्रिपोनेमा पैलिडियम नामक बैक्टीरिया से होता है। नेक्स्ट है एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स आपने कई बार पेपर में भी देखा होगा, पशुओं में पाया जाने वाला कौन सी बीमारी है उसको क्या कहते हैं, वह एंथ्रेक्स है और इसकी क्या बेसिलस एंथेरस नामक बैक्टीरिया से होता है। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट वायरस के बारे में। वायरस की खोज इवानोव्स्की ने की थी 1892 में। तो वायरस में देखते हैं कौन कौन से वायरस होते हैं। पहला है चिकन पॉक्स। चिकन पॉक्स जिसको हम छोटी माता भी कहते हैं, ये वेरिसेला नामक वायरस से होता है। नेक्स्ट है स्मॉल चिकन पॉक्स जिसको चेचक कहते हैं, वेरियोला नामक वायरस से होता है। थर्ड है पोलियो। पोलियो जो है इसकी पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? जॉन साल्क ने की थी और यह पोलियोमेलाइटिस नामक वायरस से होता है। नेक्स्ट है रेबीज। रेबीज जिसको हम हाइड्रोफोबिया भी आपने पेपर में कई बार देखा होगा या फिर सुना भी होगा, हाइड्रोफोबिया जो कि पानी से हमें डर लगता है, वह होता है रेबीज नामक वायरस से होता है। और इसकी खोज किस, इसके टीके की खोज किसने की थी? रेबीज नामक आ, इसकी खोज की थी लुई पाश्चर ने। नेक्स्ट है खसरा। खसरा या मीज़ल्स, इसकी खोज कॉलिनोसा मार्ब्यूलो मार्ब्यूलोरम नामक वायरस से हुई। इसकी वायरस कहते हैं इसको, इसके वायरस को, सॉरी। खसरा जो है मीजल्स, वह कॉलिनोसा मार्ब्यूलोरम वायरस से होता है। नेक्स्ट है एड्स। एड्स में हम सबसे पहले तो हम जानेंगे एड्स जो है एचआईवी वायरस से होता है। और ये एड्स का कई बार क्वेश्चन आता है कि एड्स में हम कौन सा टेस्ट करते हैं, वह एलिसा टेस्ट होता है। ये भी याद रखिएगा, बहुत बार पेपर में आता है। नेक्स्ट है हिपेटाइटिस। हिपेटाइटिस को पीलिया भी कहते हैं या फिर यकृत शोथ भी आ जाता है कई बार पेपर में। तो यह हेपेटाइटिस बी वायरस से होता है। अभी कई बार ये पूछ लेता है कि हेपेटाइटिस में या पीलिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो वह लीवर होता है सबसे ज़्यादा प्रभावित। नेक्स्ट है गलसुआ। गलसुआ को मम्स वायरस, गलसुआ जो है मम्स वायरस से होता है। नेक्स्ट है बर्ड फ्लू। बर्ड फ्लू या टेमी फ्लू, इसमें सॉरी बर्ड फ्लू, इसमें क्या होता है कि इसमें जो टेमी फ्लू भी कहते हैं, टेमी फ्लू इसकी जो है दवा है एक्चुअल में बर्ड फ्लू के लिए। यह H five N one virus से होता है और इसकी जो है एवियन इन्फ्लुएंजा ने इसकी खोज की थी टेमी फ्लू की। टेमी फ्लू जो दवा है बर्ड फ्लू के लिए, उसकी खोज एवियन इन्फ्लुएंजा ने की थी। नेक्स्ट है स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू की खोज H one N one virus, sorry swine flu जो है H one N one virus से होता है। <clears throat> माफ़ करिएगा दोस्तों। डेंगू। डेंगू में जो है हम टूर्निकेट टेस्ट करते हैं और यह एडिस एडिस एजिप्टियाई मच्छर काटने से होता है और डेंगू में जो है वह डेंगू जो है अरबो वायरस से होता है। तो दोस्तों आज हमने इतने बैक्टीरिया, वायरस और इन सब के बारे में पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी अपलोड करेंगे। Thank you.